रोज़ सुबह जब हम उठते हैं तो यही सोचते हैं कि नाश्ते में क्या बनाया जाए। रोज़ रोज़ का वही झंझट कि क्या बनाएं क्या ना बनाएं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही जल्दी बनने वाली इडली की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी होता है और इसको बनाना तो इतना आसान है कि आप हफ्ते में दो से तीन बार तो ज़रूर बना लेंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा। मेरे किचन Rekha's Fresh Flavours में आपका स्वागत है। तो चलिए आज की रेसिपी हम बनाना शुरू करते हैं। तो इडली बनाने के लिए हमें सबसे पहले ले लेना है दो कच्चा आलू, जिसको हमने अच्छे से छील कर धोकर काट लिया था। अब उसमें हम डाल देंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च। हरी मिर्च को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा बढ़ा सकते हैं। अब इन सबको हमें अच्छे से एकदम ग्राइंड कर लेना है। अब ग्राइंड करके हमने एक बाउल में इसको ट्रांसफ़र कर दिया है। अब मिक्सी की जार को धोकर थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि मिक्सी की जार में जो चिपका हुआ है वो भी निकल जाए। अब हमें ले लेना है एक कप सूजी। यहाँ पर मोटा या पतला कोई सा भी सूजी ले सकते हैं। और उसमें डाल देंगे आधा कप थोड़ा सा खट्टा दही। थोड़ा खट्टा दही का बनाएंगे तो इसका टेस्ट ज़्यादा बेटर होगा। अब इन सबको हमें अच्छे से मिला लेना है। ये बहुत ही सॉफ्ट बनता है। ये जो आलू हमने इसमें डाला है ना, उससे ये जो इडली बनेगी बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। तो मिलाने के बाद अब हमें इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देना है। तो जब तक ये रेस्ट कर रहा है तब तक हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं। तो चटनी बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है थोड़ा सा हरा धनिया, उसमें दो बड़े चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट डाल देंगे, एक बड़ा चम्मच मूंगफली और दो बड़े चम्मच चना, रोस्टेड चना जो आता है ना, वो चना डाल देंगे। और उसके साथ ही ले लेना है दो हरी मिर्ची, चार लहसुन की कलियां और चार चम्मच दही। दही यहाँ पर हम खट्टा नहीं लेंगे, यहाँ पर हमें फ्रेश दही लेना है। और मिर्च को भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा बढ़ा सकते हैं। और उसके साथ ही डाल देंगे वन फोर्थ कप पानी और स्वाद के अनुसार नमक। इन सबको डालकर हमें अच्छे से इसको ग्राइंड कर लेना है। और ये देखिए ग्राइंड करने के बाद कितना अच्छा इसका चटनी का कलर देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो अब इसको निकाल देते हैं और साइड में रख देते हैं। अब चलते हैं जो हमने इडली के लिए बैटर तैयार किया था उधर। और ये देखिए ये थोड़ा सा थिक हो गया है, यानी सूजी जो है पानी को सोख कर लिया है और सूजी अच्छे से फूल गया है। तो अच्छे से एक बार हम इसको मिला देंगे। और यहाँ पर बैटर जो है थोड़ा थिक हो गया है, तो आधा कप यहाँ पर हम पानी डाल देंगे।
अब पानी को हमें एक बार में नहीं डालना है, पहले इसकी कंसिस्टेंसी को हम चेक कर लेंगे। अगर ज़्यादा थिक लगेगा तो हम पूरा पानी डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने पूरा पानी डाल दिया है और इसका जो कंसिस्टेंसी है और पानी डालने का जो है वो आपकी दही के ऊपर डिपेंड करता है। आपकी दही अगर पतली हुई तो हो सकता है आपको पानी कम भी लगे, तो कंसिस्टेंसी को आप चेक करके ही पानी मिलाएं। अब हमें बैटर के ऊपर बघार लगाना है, तो उसके लिए हमने दो छोटे चम्मच तेल को गरम कर लिया है। उसमें एक छोटा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच राई डालकर अच्छे से तड़कने देंगे। फिर उसमें डाल देंगे थोड़े से करी लीव्स यानी कि करी पत्ता और डेढ़ चम्मच चना की दाल और एक चम्मच उड़द का दाल। अब इन सभी चीज़ों को डालकर हमें अच्छे से एकदम लो फ्लेम पे इसको क्रंची होने तक हमें भून लेना है। और मैं यहाँ पर चटनी के लिए भी तड़का इसी के साथ तैयार कर रही हूँ, अलग से नहीं कर रही हूँ, तो इसलिए हमने डाल दिया है यहाँ पर दो सूखी वाली मिर्च। मिर्च को भी डालकर हमें अच्छे से थोड़ा भून लेना है। अब हम लगाएंगे इसी में से चटनी के ऊपर तड़का। तो ये थोड़ा सा निकाल देते हैं और चटनी के ऊपर तड़का लगा देते हैं और ये हो गया हमारे तड़के वाली चटनी रेडी। अब हमें इडली के लिए तड़का तैयार करना है, तो उसी तड़के में हम डाल देंगे थोड़े से काजू। दो बड़े चम्मच हमने यहाँ पर काजू के टुकड़े ले लिए हैं और उसको हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। जैसे ही काजू हल्का सा रोस्ट हो जाएगा फिर हम उसमें डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। अब प्याज डालकर हमें बस 30 सेकंड तक ही भूनना है ताकि प्याज में क्रंच बना रहे। और इसमें जो हमने दाल डाले हैं ना, उसका टेस्ट जब हम इडली बनाएंगे ना उसमें बहुत ही अच्छा आएगा, क्योंकि इसका जब टेस्ट हल्का सा क्रंची रहता है तभी अच्छा लगता है। और ये देखिए प्याज हमारा रेडी हो गया था, तो इसको अब हमें बैटर के ऊपर बघार लगा देना है और एक बार अच्छे से मिला लेना है। दोस्तों बहुत ही टेस्टी लगता है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको भी बहुत पसंद आएगा। एक बार अगर आपने बच्चों को बनाकर खिला दिया ना तो हर दूसरे तीसरे दिन इसकी ज़रूर आपसे डिमांड करेंगे। तो यहाँ पर हमने अब ऊपर से डाल दिया थोड़ा सा हरा धनिया और साथ में डाल दिया है हमने स्वाद के अनुसार नमक। नमक डालकर हम अच्छे से मिला लेंगे और इसको अलग रख देंगे। अब इडली स्टैंड लेकर हमें अच्छे से पहले तेल से ग्रीस कर लेना है इसको, ताकि इडली जब हम बनाएं तो चिपके नहीं। पहले सारे इडली स्टैंड को हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे, तभी हम जो बैटर बनाया है उसमें हम फर्मेंट करने के लिए इनो डालेंगे। तो इडली स्टैंड को हमने अच्छे से ग्रीस कर लिया था। अब हमें इसको फर्मेंट करने के लिए एक पाउच इनो डाल देना है। अब उसके ऊपर से एक चम्मच पानी डाल देना है। अब एक बार अच्छे से हमें मिला लेना है।
अब मिलाने के बाद इसको हम इडली वाले सांचे में डालेंगे। दोस्तों, मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आ रही हो तो लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में मेरे इस लिंक को शेयर कर दें ताकि उन तक भी मेरी रेसिपी पहुंच सके और वो भी मेरी रेसिपी को बनाकर एंजॉय कर सके। और हाँ दोस्तों, आप मुझे ये भी कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप कौन से शहर से और कौन से देश से मेरे इस चैनल को देख रहे हैं। आपके कमेंट का मुझे बहुत इंतज़ार रहेगा। और यहाँ पर मैंने प्रीहीट कर लिया था इडली स्टैंड को, नीचे पानी डालकर। अब ऊपर से हम इडली के सांचे को डाल देंगे। अब ढक्कन को बंद करके हमें सात से आठ मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें इसको पका लेना है। सात से आठ मिनट हो गए हैं तो इसको ओपन कर देते हैं और ये देखिए इसका कलर ही चेंज हो गया, यानी ये पककर रेडी हो गया है। तो अब इसको पहले दो तीन मिनट के लिए ठंडा होने देंगे, फिर हम इसको सांचे से बाहर निकालेंगे, क्योंकि बिल्कुल गर्म में निकालेंगे ना तो ये अच्छे से नहीं निकल पाएगा। और निकालने के लिए हमें चाकू या स्पून किसी चीज़ की सहायता लेकर आप इसको अच्छे से निकाल सकते हैं। और ये देखिए कितने अच्छे से निकल गया है और ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। ये वाली इडली बनाकर अगर आप फ्रिज में भी रखेंगे ना तो भी ये टाइट नहीं होगा, हार्ड नहीं होगा, बिल्कुल सॉफ्ट रहेगा। इसको आप बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में बना कर देंगे ना तो बच्चे बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे। बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में दीजिए या तो लंच बॉक्स में दीजिए, कभी भी कहीं भी ले जा सकते हैं। या अगर आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो आपके लिए ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो ये देखिए दोस्तों, ये कितना सॉफ्ट बना है। मैं एक तोड़ के भी दिखा रही हूँ आपको। ये देखिए अंदर से भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है और ऊपर से तो है ही। तो आप भी बनाइए, बनाकर मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए कि कैसा लगा। और फिर मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye, take care, have a nice day.